नेक्स्ट क्वेश्चन है which protein helps in destroying bacteria virus and toxic substance ठीक है, अब ये क्वेश्चन आपका फिर से चेंज हुआ है। ठीक है, इसमें अब आपका फिर एक प्रोटीन का पार्ट जुड़ा हुआ है। अभी तक तो हमने एल्ब्यूमिन की बात कर ली थी, फाइब्रिनोजन की बात करी थी। यहाँ पूछ रहा है कि which protein help destroying destroying करता है bacteria को, वायरस को और टॉक्सिक सबस्टांस को। ठीक है, तो हमने एक तीन प्रोटीन पढ़े, एल्ब्यूमिन पढ़ा, एल्ब्यूमिन ऑस्मेटिक बैलेंस का काम करता है, फाइब्रिनोजन क्लोटिंग का काम करता है, ग्लोबुलिन इम्यून सिस्टम डिफेंस। जब डिफेंस की बात आ रही है तो डिफेंस मैकेनिज्म अगर ग्लोबुलिन कर रहा है तो बटो से bacteria वायरस है, हमें डिफेंस करना है, अपनी बॉडी को बचाना है, तो यही वाला प्रोटीन वर्क करेगा उसमें। ठीक है, तो हमें तीनों प्रोटीन के वर्क पता होना चाहिए, परसेंटेज पता होना चाहिए, साइज पता होना चाहिए और कहाँ से वो प्रोड्यूस होकर आ रहे हैं। तो कहाँ से प्रोड्यूस होकर आ रहे हैं, कहाँ से प्रोड्यूस हो रहे हैं, सारे जितने भी आपके प्रोटीन्स हैं वो सिंथेसाइज कहाँ से होते हैं, लिवर से। ठीक है, तो यहाँ एक्सप्लेन करते समय हम ये देखें, एल्ब्यूमिन ये क्या वर्क है इसका, BCOP, blood colloidal osmotic pressure को मेंटेन करता है फंक्शन। कहाँ से सिंथेसाइज होता है, सिंथेसाइज बाय, सिंथेसाइज कहाँ से होता है, बाय लिवर। ठीक है, ये एल्ब्यूमिन हो गया, ये हमने लिख दिया एल्ब्यूमिन का। ठीक, अब हम एल्ब्यूमिन का लिख चुके हैं। ग्लोबुलिन, ग्लोबुलिन का क्या है, ग्लोबुलिन क्या काम करता है, defence mechanism, defence mechanism, defence mechanism show करता है। ग्लोबुलिन के कुछ पार्ट होते हैं, ठीक है, अल्फा, बीटा और गामा। ठीक है, ये तीन पार्ट होते हैं ग्लोबुलिन के, अल्फा ग्लोबुलिन, बीटा ग्लोबुलिन और गामा ग्लोबुलिन। ये दोनों तो किससे सिंथेसाइज होते हैं, ये दोनों सिंथेसाइज होते हैं बाय लिवर, बाय लिवर। और गामा ग्लोबुलिन किससे सिंथेसाइज होता है, ये सिंथेसाइज होता है by lymphoid organs, lymphoid organs, lymphoid organ. तो जो bacteria वायरस का इफेक्ट होता है वो इस गामा ग्लोबुलिन की वजह से ही होता है। Bacteria वायरस पे यही इफेक्ट डालेगा। Bacteria एंड वायरस के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल रहेगा, गामा ग्लोबुलिन। कौन रिस्पॉन्सिबल रहेगा, गामा ग्लोबुलिन।
ये थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन वाला क्वेश्चन है कि हमें पता होना चाहिए और ये एक्सप्लेन करना आना चाहिए कि किस तरीके से हम ग्लोबुलिन को डिसाइड करेंगे, क्योंकि इसके तीन टाइप होते हैं, अल्फा बीटा गामा। तो जो गामा ग्लोबुलिन होता है वो सेंसिटाइज होता है लिम्फॉइड ऑर्गन से सेंसिटाइज होता है, तो इसलिए ये ज़्यादा इफेक्टिव होता है bacteria वायरस के लिए। ये इसका इफेक्ट क्या होगा, डिस्ट्रॉइंग bacteria वायरस। यहाँ पे उन्होंने ये नहीं पूछा है कि कौन सा वाला, लेकिन हमें एक्सप्लेन, एक्सप्लेनेशन बच्चे को कराना आना चाहिए कि क्यों हमने इसको इस, इस तरीके से बोला कि bacteria वायरस के लिए कौन सा वाला इफेक्टिव है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ग्लोबुलिन। और ये मैंने दोनों आपको बताई दिए थे कि ये दोनों क्लॉटिंग फैक्टर के लिए होते हैं। तो इसका आंसर क्या है आपका, आंसर इज बी। ये थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन वाला क्वेश्चन था।